Good morning, welcome to 121st day of vocab class and today we will discuss poly which means many. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है पॉली एंड्री। पॉली का मतलब क्या होता है? पॉली का मतलब होता है मैनी, यानी कि बहुत, ठीक है। पॉली का मतलब हो गया मैनी, और एंड्री का मतलब क्या हो गया? एंड्री का मतलब हो गया मैन, यानी कि पॉली एंड्री का मतलब क्या है? वैसा प्रैक्टिस जिसमें किसी का एक से अधिक हस्बैंड होता है, एक से अधिक पति होता है, उसी को बोलते हैं क्या? पॉलीएंड्री, यानी कि practice, the practice of having, having more than, more than one husband, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीएंड्री। उसी प्रकार से होता है पॉली, हम लोग आगे देखेंगे इसको। पहला है पॉलीगैनी। पॉली का मतलब हो गया मैनी, और गाइनी का मतलब होता है क्या? वुमेन, वुमेन। तो वैसा प्रैक्टिस जिसमें किसी एक का एक से अधिक वाइफ होता है एक टाइम पे ही, एक से अधिक टाइम, एक ही समय पे एक से अधिक वाइफ होना ही कहलाएगा क्या? Polygamy. The practice, the practice of having more than one wife at a time, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीगैमी। अगला शब्द है पॉलीगैमी। पॉली का मतलब हो गया मैनी, और गैमी का मतलब क्या होता है? मैरिज, यानी एक से अधिक विवाह वही बोलेंगे क्या? पॉलीगैमी, ठीक है। The practice, the practice of having, of having more than one marriage, उसी को क्या बोलेंगे? पॉलीगैमी बोलेंगे। उसके बाद है पॉलीआर्की। पॉली का मतलब क्या होता है? पढ़ते हुए अभी आ रहे हैं, आज हम लोग को पूरा क्लास में पॉली से ही पढ़ना है, इसका मतलब होता है मैनी, ठीक है। और आर्की का मतलब क्या होता है? गवर्नमेंट, गवर्नमेंट, ठीक है। तो पॉलीआर्की क्या हो जाएगा? वैसा गवर्नमेंट जिसमें एक से यानी कि तीन से अधिक, तीन से अधिक क्या होगा, जो लोग होगा वो गवर्नमेंट चलाएगा, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीआर्की, ठीक है। तो government, government, government of having more than three persons, तीन से अधिक लोगों के द्वारा जो सरकार चलेगा उसी को बोलेंगे पॉलीआर्की, सॉरी पॉली, हाँ पॉलीआर्की। अगला शब्द है पॉलीक्रोमेटिक। पॉली का मतलब होता है मैनी, और क्रोम का मतलब होता है क्या? कलर। तो वैसा कोई भी चीज़ जिसमें एक से अधिक कलर हो, यानी कि बहुत सारा कलर हो, उसी को बोलेंगे क्या? Polychromatic. Having, हैविंग और डिस्प्लेइंग और displaying many colours, many colours, उसी को बोलेंगे क्या? उसी को बोलेंगे पॉलीक्रोमेटिक। अगला शब्द है पॉलीडैक्टल। पॉली का मतलब क्या होता है? मैनी, और डैक्टल का मतलब होता है फिंगर, उंगली। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिसका एबनॉर्मल, जो नॉर्मल से अधिक उंगलियां होता है हाथ में या फिर पाँव में, तो वो व्यक्ति क्या कहलाएगा? पॉलीडैक्टल कहलाएगा। एग्जाम्पल ऋतिक रोशन, उसके देखे होंगे अंगूठे, छः छः अंगूठे हैं, तो वो एक तरह से पॉलीडैक्टल कहलाएगा, ठीक है। तो डिफाइन कर देता हूँ, having more than the normal numbers of fingers और टोस, उसी को बोलेंगे पॉलीडैक्टाइल। उसका पॉलीडिप्सिया, पॉली का मतलब मैनी होता है और डिप्सिया का मतलब होता है प्यास, थर्स्ट, ठीक है। जिसको बार बार प्यास लगता है उसी कंडीशन को, उसी मेडिकल कंडीशन को बोलते हैं पॉलीडिप्सिया, इसको एक्सेसिव प्यास लगता है, ठीक है। एबनॉर्मल, एबनॉर्मल और एक्सेसिव थर्स्ट, थर्स्ट का मतलब होता है प्यास, यानी कि थर्स्टीनेस भी बोल सकते हैं इसको, थर्स्टनेस, थर्स्टनेस, ठीक है, पॉलीडिप्सिया। अगला शब्द है पॉलीगॉट। पॉली का मतलब बहुत सारा हो गया और गॉट का मतलब होता है लैंग्वेज। तो वैसा कोई व्यक्ति जो काफ़ी बहुत सारा भाषा जानता है उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीगॉट या फिर मल्टीलिंगुअल ही बोल सकते हैं इसको, मल्टीलिंगुअल, बहुत सारा लैंग्वेज जानता है, मल्टीलिंगुअल, ठीक है। मतलब इसको डिफाइन करता हूँ, पर्सन हु या one who, one who can speak, one who can speak और राइट मैनी लैंग्वेजेस, ठीक है, उसी को बोलेंगे पॉलीगॉट। अगला शब्द है पॉलीग्राफ। पॉली का मतलब होता है मैनी और ग्राफ का मतलब होता है क्या? रिकॉर्डिंग। तो पॉलीग्राफ क्या होता है? एक वैसा यंत्र होता है जो हमारे बॉडी का बहुत सारे जो रिस्पॉन्सेस है उसको रिकॉर्ड करता है, बहुत सारा वेरिएशन उसको रिकॉर्ड करता है, जैसे कि पल्स रेट हो गया, हार्ट बीट हो गया, ब्रीदिंग हो गया, बहुत सारा रिकॉर्ड करता है, उसी ग्राफ को बोलते हैं पॉलीग्राफ। लेकिन पॉलीग्राफ क्या होता है? एक ये एक ऐसा ऐसा यंत्र है जिसको बोलते हैं झूठ पकड़ने वाला यंत्र, यानी कि लाई डिटेक्टर बोलते हैं, ठीक है, लाई डिटेक्टर है पॉलीग्राफ, लाई डिटेक्टर। अगला है पॉलीगॉन। पॉली का मतलब क्या होता है? पॉलीगॉन का मतलब मैनी हो गया और गॉन का मतलब होता है एंगल। तो वैसा कोई भी आ, मतलब प्लेन फिगर जिसमें क्या होता है, एक से अधिक एंगल होता है, बहुत सारा एंगल, यानी कि मेनली तीन से अधिक एंगल होता है, उसी को बोलते हैं पॉलीगॉन। जैसे कि मान लो ये, इसको बोलेंगे ट्रायंगल, इसको क्या बोल देंगे, इसको ऐसे तो स्क्वायर बोलेंगे, मतलब क्वाड्रेटल बोलेंगे, क्वाड्रेटल, लेकिन तीन से अधिक इसको पॉलीगॉन बोल सकते हैं। जैसे मान लो ये, ये क्या है, ये ये भी क्वाड्रेटल कराएगा। अगर मान लो ऐसा है, इसको क्या बोलेंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच वन और छः, इसमें छः साइड है, छः साइड है और एंगल कितना है? एक एंगल, दो एंगल, तीन एंगल, चार एंगल, पाँच एंगल और एक छः एंगल, छः एंगल है तो इसको क्या बोलेंगे? पॉलीगॉन बोलेंगे। तो वैसा कोई फिगर जिसका क्या होगा, तीन से अधिक एंगल होगा उसी को बोलेंगे। तो मैनी एंगल्ड और मोर देन थ्री एंगल्ड चीज़ों को क्या बोलेंगे? पॉलीगॉन बोलेंगे। आगे है पॉलीहेड्रन। पॉली का मतलब होता है मैनी और हेड्रन का मतलब, हेड का मतलब क्या होता है? हेड का मतलब होता है सरफेस या फिर सरफेस ही बोलते हैं, ठीक है, सरफेस सतह, जिसका बहुत सारा सतह होता है उसी को बोलते हैं क्या? पॉलीहेड्रन। मतलब ऐसा कोई भी सॉलिड फिगर जिसका चार से अधिक, बहुत सारा हो या फिर चार से अधिक, जैसे मान लो क्यूब, क्यूब है, ये क्यूब, इसको क्या बोलेंगे? कितना इसका सरफेस, इसका सतह कितना है? इसमें छः सतह है, चार चारों तरफ एक ऊपर नीचे, इसको ही बोलेंगे पॉलीहेड्रन, ठीक है। तो a solid figure, a solid surface, surfaces with many surfaces, many flat surfaces, many flat sides या सरफेसेस और more than more than four sides, उसी को बोलेंगे पॉलीहेड्रन, ठीक है। इसका आ, तीन से अधिक, चार से अधिक क्या होगा, सरफेस होगा, उसी को बोलेंगे पॉलीहेड्रन। अगला शब्द है पॉलीमैथ। पॉली का मतलब क्या होता है? पॉली का मतलब होता है मैनी और मैथ का मतलब क्या होता है? मैथ का मतलब होता है लर्न, यानी सीखना। तो पॉलीमैथ क्या हो गया? वैसा व्यक्ति होता है जो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट सीखता है, बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट को जानता है, उसी को बोलते हैं पहले पॉलीमैथ। मतलब एक तरह से बहुज्ञाता बोल सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे विधियों का ज्ञाता, विविध विषयों का ज्ञाता, उसको बोल सकते हैं पॉलीमैथ। मतलब बहुविधि, बहुविधि ज्ञाता बोल सकते हैं, बहुत सारे विधियों का ज्ञाता, उसी को बोलेंगे बहुविधियों या फिर बहु विषयों का ज्ञाता। डिफाइन करता हूँ इंग्लिश में person, a person who knows a lot of, a lot about, lot about many different, many different uh, subjects, बहुत सारे विषयों पर जानकारी रखता हूँ। अगला शब्द है पॉलीमर। पॉली का मतलब होता है मैनी और मर का मतलब होता है पार्ट। तो मतलब पॉलीमर क्या हो गया? वैसा कोई भी चीज़ या तो नेचुरल हो या फिर आर्टिफिशियल हो जिसमें बहुत सारा मॉलिक्यूल हो, जिसमें बहुत सारा मॉलिक्यूल उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीमर। जैसे हो गया पॉलीथीन, ठीक है, स्टार्च, ग्लूकोज, सब क्या पॉलीमर है। अगर आप विज्ञान के विद्यार्थी होंगे तो सब जानते ही होंगे, ठीक है। फिर भी लेकिन ध्यान रखना है, वैसा कोई भी आर्टिफिशियल या नेचुरल सब्सटेंस जिसमें क्या होगा, बहुत सारा मॉलिक्यूल्स होगा, ठीक है, बहुत सारा मॉलिक्यूल्स होगा, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीमर।
A natural or artificial substances substances consisting of large number of single type of of molecules, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीमर। उसका बाद है पॉलीमॉर्फिक। पॉली का मतलब होता है क्या? मैनी, और मॉर्फ का मतलब होता है शेप या फिर फॉर्म, ठीक है। मतलब वैसा कोई भी सब्सटेंस जिसका क्या होगा, बहुत सारा फॉर्म होगा, बहुत सारा स्टाइल होगा, उसी को बोलेंगे पॉलीमॉर्फिक, यानी बहुत सारा रूप होगा। फॉर्म का मतलब रूप होता है, ठीक है, रूप, इसका बहुत सारा रूप होगा, ठीक है, यानी कि बहुरूपिया टाइप का बहुत सारा रूप होगा, उसी को बोलेंगे पॉलीमॉर्फिक, ठीक है। In various, in various forms और स्टाइल, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीमॉर्फिक। अगला शब्द है पॉलीफेगस। पॉली का मतलब होता है बहुत, यानी कि मैनी, और फेगस का मतलब टू ईट, फेग का मतलब है टू ईट, टू ईट, ठीक है। तो वैसा कोई भी लो व्यक्ति या जो काफ़ी ज़्यादा खाता हो, ठीक है, उसको बोलते हैं क्या? पॉलीफेगस, ठीक है। Having, having an excessive, excessive desire for food, काफ़ी ज़्यादा खाता हो, काफ़ी ज़्यादा खाने की इच्छा रखता है, उसी को बोलते हैं पॉलीफेगस। एंड इसको, इसका सिनोनिम्स था वोरासियस था, ठीक है, वोरासियस, इसके बारे में हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। उसके बाद है यूरी, यूरिया, क्या यूरीफेगस ना, यूरी, यूरीफेगस, ये भी इसका सिनोनिम्स हो सकता है, ठीक है। उसके बाद है पॉलीफोनी। पॉली का मतलब होता है मैनी, और फोनी का मतलब क्या था? साउंड, यानी कि वैसा कोई भी जो क्या करता है, बहुत सारा जो अलग-अलग साउंड्स हैं उसको इस्तेमाल करके कोई म्यूजिक बनता है, उसी को बोलते हैं पॉलीफोनी, ठीक है। इसको हिंदी में बोलेंगे बहुत, बहुत सारे विधि, स्वर संगीत बोल सकते हैं इसको, विविध, विविध, विविध मतलब बहुत सारा स्वर, बहुत सारा स्वर का इस्तेमाल करके विविध स्वर संगीत को ही बोलेंगे क्या? पॉलीफोनी, ठीक है। Music combination, music combination, music combination by two और मैनी या मोर देन टू या टू और मैनी इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट मेलोडीज या फिर म्यूजिक इन ए हारमोनी, ठीक है, उसी को बोलेंगे क्या? पॉलीफोनी बोलेंगे। अगला शब्द है पॉलीपनिया। पॉलीपनिया, पॉली का मतलब होता है मैनी, अपनिया का मतलब होता है अपनिया, अपनिया है यहाँ पर जुड़ा हुआ अपनिया, अपनिया, ठीक है, अपनिया, इसका मतलब होता है, ये साइलेंट है यहाँ पर, इसका मतलब होता है ब्रीदिंग। तो ऐसा मेडिकल कंडीशन ना, या ऐसा मेडिकल कंडीशन जिसमें व्यक्ति क्या काफ़ी गहरा गहरा या फिर तेज तेज सांस लेने लगे, उसी को बोलेंगे पॉलीपनिया, ठीक है। Abnormal, Abnormal deep and rapid breathing, rapid breathing को ही बोलेंगे पॉलिपनिया। अगला शब्द है पॉलीथीज्म। पॉली का मतलब होता है मैनी और थीज्म का मतलब क्या होता है? फेथ, ठीक है, फेथ। थी का मतलब ऐसे गॉड होता है, ठीक है, इज्म का मतलब होता है बिलीफ, इज्म का मतलब होता है बिलीफ। नहीं, पॉलीथिज्म क्या हो जाएगा? वैसा बिलीफ जिसमें क्या होता है, बहुत सारे गॉड पे विश्वास होता है, बिलीफ इन मैनी या multiple god, belief in more than one god, यानी एक से अधिक भगवान पर विश्वास, उसी को बोलेंगे क्या? आस्था, उसी को बोलेंगे पॉलीथिज्म। अगला है पॉली पॉलिटो क्या है? पॉलीटोकुअस। पॉलीटोकुअस, पॉली का मतलब क्या होता है? मैनी होता है, और टोको का मतलब होता है बर्थ, टोको का मतलब होता है बर्थ। तो वैसा कोई भी चीज़ जो एक से अधिक ज़्यादा, मतलब काफ़ी बहुत अधिक, मतलब कह सकते हैं एक से अधिक जन्म देता हो, जन्म देता हो, लेता नहीं हो, जन्म देता हो, ठीक है, उसी को बोलेंगे पॉलीटोकुअस, ठीक है। Producing many, producing many offsprings, offsprings at a single birth, ठीक है। ऐसे मान लो हो गया रैबिट हो गया, डॉग्स हो गया, ये सब क्या एक से अधिक ऑफस्प्रिंग जन्मता है एक बार में ना, तो सारा क्या कहलाएगा? पॉलीटोकुअस कहलाएगा। अगला शब्द है पॉलीयूरिया। पॉली का मतलब होता है मैनी और यूरिया का मतलब यूरिन होता है, यूरी का मतलब आ गया यूरिन, मतलब जो वैसा कंडीशन ना जिसमें व्यक्ति एक्सेसिव यूरिनेट करता है कोई पर्टिकुलर कोई डिजीज़ में, तो उस कंडीशन को बोलते हैं क्या? पॉलीयूरिया, ठीक है। Excessive secretion, secretion of urine as in some disease, उस कंडीशन को बोलते हैं पॉलीयूरिया। तो आज का शब्द यहीं समाप्त होता है, मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you all.